हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कुछ गणित का जड़ का नियम जो आप गणित पढ़ रहे हैं, चाहे कक्षा आठ में हो, नौ में हो, दस में हो, तो ये नियम आपको जब पता रहेगा तो आप कितने भी कठिनाइयाँ का सवाल हो उसमें आप नहीं फंसेंगे। मतलब उसमें आपको ये सब करने को मिलेगा, तो ये सब आपको पता रहेगा तो आपको सॉल्व करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो आइए हम आपको इसको सॉल्व करके बताते हैं। ठीक है, देखिए आपको क्वेश्चन स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, यहाँ पर लिखा है दो बट्टे तीन और पूरा क्या है होल स्क्वायर। ठीक है, और यहाँ पर दिया हुआ है माइनस दो बटा चार, इसे है पावर चार, इसको घात भी आप कह सकते हैं, पावर भी कह सकते हैं। ठीक है, उसके बाद मैं आपको इसको सॉल्व करके बताऊंगा, पी बट्टे क्यू उसका होल क्यूब यानी घन। ठीक है, तो आइए हम इसको बारीकी से आपको समझाते हैं। देखिए ऊपर वाले को हम लोग बोलते हैं अंश और नीचे वाले को हम लोग बोलते हैं हर, यानी अंश और हर दोनों में क्या है तो वर्ग लगा है, यानी स्क्वायर लगा है। तो हम क्या करेंगे, देखिए जब वर्ग दोनों में लगा है तो इसका मतलब ये होता, होता है कि दो में भी वर्ग है और तीन में भी वर्ग है। ठीक है, तो कैसे करेंगे देखिए, तो हम इसको विस्तार रूप में कैसे लिखेंगे, लिखेंगे कि देखिए दो का पावर भी दो हो जाएगा, ठीक है, और तीन का भी होल स्क्वायर, तीन का भी पावर दो हो जाएगा। अब इसको विस्तार रूप में लिखिए, कैसे, देखिए दो का पावर दो है, इसका मतलब ये होता है कि दो दो गो है, क्या गो है, दो गो है, तो लिख देना है आपको दो गुना दो, ये अंश वाला लिखे हम। उसके बाद बटा लगाना है, बटा है तो तीन का पावर दो है तो आपको तीन का पावर दो लिखना है, तीन गुने तीन, यही इसका विस्तार रूप आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो आइए मैं आपको अगला लेके बताता हूँ। ठीक है, अब देखिए इसमें क्या है आपका माइनस दो बट्टे चार, उसका पावर कितना है यानी घात है चार, तो हमको उसी तरह लिखना है। ठीक है, तो देखिए ऊपर में अंश में है दो, उसका पावर चार हो जाएगा, तो लिख लीजिए इस, इस प्रकार। ठीक है, इस प्रकार लिख लीजिए आप, सॉरी चार है, ठीक है, बटे ये चार का पावर भी चार हो जाएगा। इसको विस्तार रूप में कैसे लिखेंगे, तो देखिए माइनस दो, चूंकि इसका पावर चार है तो चार बार लिखेंगे हम, एक माइनस दो दो माइनस दो, इसमें गुना भी कर सकते हैं हम क्योंकि कोष्ठ में से ही गुना होता है। ठीक है, तो माइनस दो, इसमें कोष्ठ में आप दे भी सकते हैं, ऐसे ऐसे गुना दे भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, या ना दे कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पर चार का पावर चार है तो हम इसको लिख लेते हैं चार गुने चार गुने चार गुने चार। ठीक है, तो यही इसका विस्तार रूप हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप समझ रहे होंगे। ठीक है, आइए अब अगला हम देखते हैं। देखिए इसमें है P बटे Q, इसका घात तीन है, तो हमको क्या करना है उसी तरह कर लेते हैं, P का पावर भी तीन हो जाएगा ठीक है, और क्यू का पावर भी तीन हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लिख लेते हैं पी गुने पी गुने पी, और इसका हो जाएगा आपका क्यू का पावर तीन है तो ये भी क्यू गुने क्यू गुने क्यू। देखिए इस प्रकार से इसका भी सॉल्यूशन निकल गया, ठीक है। तो यह वीडियो कैसा लगा, और मैं आपको एक प्रश्न देता हूँ, उसको बनाकर आप कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। जैसे मान कर रखिए पाँच बटे दो, इसका है घात तीन, ठीक है। इसको आप कमेंट बॉक्स में आंसर देना है, ठीक है। अगर इस चैनल से अगर पढ़ रहे हैं तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स देना है, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में।